नारायण नारायण। आज हम पढ़ रहे हैं धर्मसार भरत सप्तम प्रवचन। भगवान की मंगलमय अनुकंपा से एक सप्ताह से चलने वाला यह मानस प्रवचन का कार्य आज समापन की ओर है। एक तो महान पुरुष की जयंती का उपलक्ष्य है और दूसरे उसके समापन में प्रसंग है भरत के चरित्र का, जिनके लिए गुरु वशिष्ठ कहते हैं कि भरत, तुम जो समझोगे, जो कहोगे और जो करोगे वही धर्म का सार होगा। समाज समय समय पर धर्म का वास्तविक रहस्य, उसका वास्तविक अर्थ भूल जाता है और धर्म के बहिरंग को ही धर्म का अंतरंग रूप मान उसका जीवन में पालन करने लगता है। इस युग में स्वामी विवेकानंद जी भी उन्हीं महापुरुषों में थे जिन्होंने इस देश में और विदेशों में भी धर्म के सच्चे स्वरूप को प्रकट किया। आज धर्म को सही अर्थों में समझने की आवश्यकता है, क्योंकि धर्म बड़ा व्यापक शब्द है और संसार में अधिकांश लोग किसी न किसी धर्म को मानने का दावा करते हैं, लेकिन ऐसे बहुत थोड़े लोग होंगे जिनके जीवन में धर्म अपने सच्चे अर्थों में, पूरे अर्थों में व्यक्त हुआ हो। गुरु वशिष्ठ जिस धर्म का निरूपण श्री भरत के सामने करते हैं वह धर्म अधूरा है और श्री भरत जो धर्म प्रस्तुत करते हैं उसमें पूर्णता है। गुरु वशिष्ठ ने धर्म का उपदेश दिया, अर्थात ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र आदि वर्ण तथा ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, इन विभिन्न आश्रम वालों के क्या धर्म है उस पर चर्चा की। पर जब श्री भरत अयोध्या के नागरिकों को लेकर चित्रकूट की ओर जाते हैं तो मानस में एक पंक्ति आती है, प्रमुदित तीर्थराज निवासी पैखानस बटुग्रही उदासी, कही परस्पर मिली दस पांचा, भरत सनेहु सील सुचि सांचा। श्री भरत को देखकर ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थी, संन्यासी सभी एक स्वर से उनकी प्रशंसा कर रहे हैं। इसका कारण क्या है? देखा जाता है कि समाज में व्यक्ति जिस वर्ण या आश्रम का है उसी का आदर्श बन पाता है, दूसरे लोगों के लिए वह आदर्श नहीं बन पाता। या यूं कहें कि जो गृहस्थ का आदर्श है वह सन्यासी का आदर्श नहीं हो सकता। जो गृहस्थ के लिए उचित हो उसका सन्यासी के लिए उचित होना आवश्यक नहीं। लेकिन श्री भरत को देखकर ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थ, सन्यासी सभी प्रसन्न और धन्य होते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि श्री भरत के जीवन में समग्र धर्मों का एक ऐसा केंद्र है जहां सभी आश्रमों और वर्णों की मर्यादा आकर एकाकार हो जाती है। वृंदावन में एक संत थे, उनके निकट रहने का मुझे अवसर मिला था। एक बार एक श्रद्धालु भक्त उन्हें विवाह में निमंत्रण देने आए और उनसे कहा, महाराज, आप अपनी शिष्य मंडली के साथ विवाह में पधारें।
महाराज ने कहा, नहीं भाई, हम विवाह में नहीं आएँगे। सज्जन बोले, महाराज, अगर आप नहीं आएँगे तो विवाह अधूरा रह जाएगा। महाराज जी ने कहा, भाई, और किसी समय तुम्हारे घर भले ही आ जाएँगे, पर विवाह में नहीं जाएँगे। फिर विनोद करते हुए बोले, कम से कम विवाह में तो संन्यासी को मत बुलाया करो। क्यों नहीं महाराज, आप तो हमारे लिए बड़े पूज्य हैं। देखो, पूज्य तो हैं, लेकिन विवाह के लिए समय नहीं। क्यों? भाई, समस्या यह है कि विवाह के समय संन्यासी को देखकर यदि वर के मन में वैराग्य उत्पन्न हो गया, तब तो विवाह का उद्देश्य ही व्यर्थ हो गया। और कहीं विवाह होते देखकर संन्यासी के ही मन में राग आ गया तो बेचारे का पतन हुआ। इसीलिए अच्छा तो यह है कि उस समय कम से कम दोनों न मिलें। उन्होंने तो ये बातें विनोद में कही, पर सांकेतिक अर्थ यही है कि दोनों की मर्यादा अलग अलग है। सोचई ग्रही जो मोह बस करई करम पथ त्याग, सोचई जति प्रपंच रत विगत विवेक विराग। अगर गृहस्थ कल के लिए चिंता ना करे, मोहवश कर्म का त्याग कर दे तो वह शोक करने योग्य है। पर अगर एक संन्यासी केवल अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए कर्म में रत हो जाए तो वह भी चिंता का पात्र है। इन दोनों की मर्यादा अलग अलग है। यह ठीक है कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र इनमें से प्रत्येक का धर्म अलग अलग है और प्रत्येक आश्रम की मर्यादा भी अलग अलग है। फिर भी व्यक्ति के जीवन में इन सारे वर्णों के धर्म की कहीं ना कहीं आवश्यकता होती ही है। एक ब्राह्मण के जीवन में ब्राह्मण धर्म की प्रधानता तो होती है, पर कहीं ना कहीं उसे क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र धर्म को भी स्वीकार करना पड़ता है। यदि हमें पूजन करना हुआ तो हाथों से चंदन घिसेंगे, पुष्प लाएँगे, पूजा करेंगे, इस तरह हाथों से ब्राह्मण धर्म का कार्य लेंगे। यदि हमें संघर्ष करना पड़ गया, अपनी रक्षा की आवश्यकता हुई तो हाथों में शस्त्र ले क्षत्रिय धर्म निभाना पड़ेगा। जब द्रव्यों का, पैसों का लेन देन करना होता है तो यही हाथ वैश्य धर्म का कार्य करते हैं। और जब हमें दूसरों की सेवा करनी होती है तो यही हाथ उस समय शूद्र धर्म का परिचालन करते हैं। इस प्रकार व्यक्ति को एक धर्म और आश्रम विशेष का होने पर भी अन्य सभी वर्णों और आश्रमों को जीवन में स्थान देना होता है। श्री भरत का जीवन एक ऐसा केंद्र है जहाँ समस्त वर्णाश्रम धर्म मिलकर एकाकार हो जाते हैं। यही विशेषता गोस्वामी जी के रामचरितमानस की भी है, जिसमें सभी जाति और वर्ण के लोग जीवन का समाधान पाते हैं। समाज सदा दो वर्गों में बटा हुआ है, जैसे धनवान, निर्धन, विद्वान, अज्ञ आदि। दोनों की अभिरुचि में अंतर होता है। एक विद्वान जिस वस्तु का आदर करता है, साधारण व्यक्ति उसे समझ नहीं पाता। बुद्धिमान व्यक्ति बुद्धि प्रधान है, जबकि साधारण व्यक्ति मन प्रधान है।
साधारण व्यक्ति को मनोरंजन चाहिए, जबकि बुद्धिनिष्ठ को बौद्धिक वस्तु। रामचरितमानस की विशेषता यह है कि वह दोनों प्रकार के व्यक्तियों की अभिरुचि को तुष्ट करता है। बुद्ध विश्राम सकल जल रंजनी, राम कथा कलि कलुष विभंजनी। यह राम कथा विद्वानों को विश्राम देने वाली तथा साधारण जन का मनोरंजन करने वाली है। बुद्धि और मन का जो अलगाव है, वह वर्ण का अलगाव है। उद्देश्य इस अलगाव को बढ़ाना नहीं, वरन दूर करना है। और यही विशेषता भगवान राम और श्री भरत के चरित्र में है। भगवान राम से मिलकर सबको प्रसन्नता होती है। ऐसा नहीं कि भगवान राम से मिलकर केवल ऋषि मुनियों को ही प्रसन्नता हो और साधारण जन को नहीं, चाहे विद्वान हो चाहे अग्नि, सभी प्रभु से मिलकर धन्यता का अनुभव करते हैं। भगवान राम जाते हैं महर्षि वाल्मीकि के आश्रम में, अगस्त्य मुनि के आश्रम में तथा भरद्वाज जी के आश्रम में। वहाँ ज्ञान, वैराग्य और धर्म की अद्वितीय चर्चा चलती है। इस वार्तालाप का एक अलग ही रस होता है। भगवान राम महर्षि भारद्वाज से पूछ देते हैं, नाथ कही हम कही मग जाही, महाराज बताइए हम किस मार्ग से जाएं? इस प्रश्न को उठकर भारद्वाज जी के मन में हंसकर व्यंगात्मक उत्तर देते हैं, मुनि मन बिहसी राम सन कही, सुगम सकल मग तुम कहु अहि। आपके लिए तो सारे मार्ग ठीक हैं, पर पहले यह तो बताइए कि आपको जाना कहाँ है। ठीक ही तो है, जब आप किसी से मार्ग पूछते हैं तो पहले यही बताते हैं कि हमें अमुक अमुक जगह मोहल्ले में जाना है। अगर आप शहर के मोहल्ले का नाम न लें और मार्ग पूछने लगें तो बताने वाला यही कहेगा, आप चाहे जहाँ चले जाइए। भगवान राम ने मुनि को यह तो बताया नहीं कि उन्हें कहाँ जाना है, बस कह दिया कि मुझे मार्ग बताइए। फिर यह भी तो सही ही है कि भगवान यह कैसे बताएं कि उन्हें कहाँ जाना है। पूर्ण को न तो कहीं आना है न जाना। इसीलिए भरद्वाज जी ने कहा, जब कहीं लक्ष्य ही नहीं है तो चाहे जिधर चले जाइए। फिर उसमें यह भी व्यंग था कि क्या आपको भी मार्ग बताने की आवश्यकता है? ब्रह्म को भी क्या मार्गदर्शक की आवश्यक अपेक्षा है? विलक्षण सत्संग चलता है। इसी प्रकार जब प्रभु महर्षि वाल्मीकि से मिले तो उनसे बड़ी नम्रता पूर्वक कहा, अस जिय जानी कहाई सोई ठाऊं, सिय सौमित्री सहित जहाँ जाऊं। आप कृपा करके ऐसा स्थान बताइए जहाँ मैं सीता और लक्ष्मण के साथ निवास कर सकूं। अपूर्व सत्संग रस का यही कर्म चलता है। वाल्मीकि जी ने तुरंत कहा, पूछे हूँ मोहि की रहु कहाँ, मैं पूछत सकुचाऊ, जह न हो तह देहु कही, तुम्हें दिखाओ उठाओ। पहले आप यह बताइए कि आप कहाँ नहीं हैं, तो फिर मैं बताऊं कि आपको कहाँ रहना है। यही प्रभु राम जब निषाद से मिले तो निषाद राज ने उन्हें गंगा पार उतारा और कहा, महाराज मेरी प्रार्थना है कि आप मुझे अपने साथ ले चलिए। भगवान राम ने कहा, मेरे साथ रहकर तुम क्या करोगे? केवट ने कहा, मैं आपको मार्ग दिखाऊंगा। नाथ साथ रही पंथ दिखाई। भरद्वाज भले ही राम को मार्ग न दिखाएं, पर केवट कहता है मैं आपको मार्ग दिखाऊंगा।
वाल्मीकि जी ने कहा, हम आपको क्या स्थान दिखलाएं, आप तो सर्वत्र विद्यमान हैं। और इधर निषाद दावा करता है, मैं आपको मार्ग दिखा दूंगा। यही नहीं, मैं आपके रहने के लिए स्थान बना दूंगा। नाथ साथ रही पंथु दिखाई, करी दिन चारि चरण सेवकाई, जही बन जाई रहब रघुराई, पर्ण कुटी मैं कर बिसुहाई। वाल्मीकि के लिए भगवान के रहने के स्थान की कल्पना कठिन हो सकती है, पर केवट उस स्थान को खोज सकता है जहाँ भगवान राम को रहना है। भरद्वाज को भगवान को मार्ग दिखाना कठिन प्रतीत होता है, पर केवट के लिए वह सरल कार्य है। और प्रभु के चरित्र की विशेषता यह है कि जब वे ऋषि मुनियों के आश्रम में जाते हैं तो उनकी बातों का आनंद तो लेते ही हैं, पर केवट की बातों का उससे कम आनंद नहीं लेते। भगवान उसके सामने अपना ऐश्वर्य प्रकट नहीं करते, उससे ऐसा नहीं कहते कि तू जानता नहीं मैं कौन हूँ, मेरे सामने कौन ऐसी बातें कर रहा है। हम लोग रोज ही दो चार बार कह डालते हैं, जानते नहीं किससे बात कर रहे हो। पर यहाँ सृष्टि के रचयिता बिना किसी ऐश्वर्य का प्रदर्शन किए केवट से वार्तालाप करते हैं और उसमें वैसा ही रस लेते हैं जैसा वाल्मीकि और भरद्वाज की बातों में। यही समन्वय का केंद्र है। भगवान जहाँ जाते हैं सबको मिलाकर एकाकार कर देते हैं। भगवान राम ने गुरु बनाया मुनि वशिष्ठ को, जो कि ब्राह्मण श्रेष्ठ हैं, और मित्र बनाया निषाद राज को। गुरु वशिष्ठ और निषाद राज में बड़ी दूरी है। गुरु ब्राह्मण धर्म की मर्यादा में रहते हैं। उनकी दृष्टि में निषाद ऐसा नीच है कि जासु छाह छुई लई सींचा, जिसकी छाया छू लेने से स्नान करना पड़ता है। तो निषाद और गुरु वशिष्ठ कभी एक दूसरे के निकट आ नहीं सकते। दोनों अपने अपने वर्ण और धर्म की मर्यादा में आरूढ़ हैं। निषाद सेवा का कार्य करता है और गुरु वशिष्ठ धर्मोपदेश का काम करते हैं। अब भगवान राम ने क्या किया? उनका गुरु वशिष्ठ के प्रति आदर है और निषाद के प्रति प्रेम। इस आदर और प्रेम दोनों को मिलाकर प्रभु ऐसा एकाकार कर देते हैं कि धर्म का केंद्र ही बदल जाता है। इस केंद्र को बदलने का श्रेय है श्री भरत को। कैसे? श्री भरत गुरु वशिष्ठ तथा अयोध्या के नागरिक सभी चित्रकूट की ओर जाते हैं। जब वे श्रृंगेरवर के पास पहुंचे तो निषाद राज ने सुना कि श्री भरत चतुरंगिणी सेना लेकर चित्रकूट की ओर जा रहे हैं। निषाद राज के अंदर भगवान राम के प्रति अगाध प्रेम है। उन्हें लगा कि कहीं भरत सेना लेकर श्री राघवेंद्र से लड़ने तो नहीं जा रहे हैं। उन्होंने तुरंत गांव के लोगों को एकत्र किया और उत्साहित करते हुए कहा, आज हम लोगों के जीवन की सार्थकता का चरम दिन आया है। सन्मुख लोह भरत सन लेव।
जियत न सुरसरि उतरन देउ, समर मरनु पुनि सुरसरि तीरा। राम काज छन भंगु शरीरा, भरत भाई नृप मैं जन नीचू। बड़े भाग असि पाई मीचू, स्वामी काज करि हऊ हरन हारी। रन रारी, जस धवलिहु भुवन दस चारी। तजऊ प्राण रघुनाथ निहोरे, दुहु हाथ मुद मोदक तोरे। मैं भरत से लोहा लूँगा और जीते जी उन्हें गंगा पार न उतरने दूँगा। गंगा जी के तट पर युद्ध में मरना और वह भी इस क्षण भंगुर शरीर से प्रभु का कार्य करते हुए फिर श्री राम जी के भाई राजा भरत के हाथों मरना तो बड़े भाग्य से मिलता है। मैं स्वामी के काम के लिए रण में लड़ाई करूँगा। अगर जीत गया तो चौदह लोक मेरे यश से उज्जवल हो जाएँगे और यदि मारा गया तो श्री राम के निमित्त मरूँगा। इस प्रकार मेरे दोनों हाथों में आनंद के लड्डू हैं। केवट के मन में एक अदम्य उत्साह है, मृत्यु का वर्ण करने की व्यग्रता है। सारे गाँव के लोग हाथ में बाँस, फरसा आदि लेकर चतुरंगिणी सेना से लड़ने चल पड़े। निषाद राज ने कहा, भाई ढोल बजाओ। इस बीच किसी ने छींक दिया, किसी वृद्ध ने कहा, लगता है युद्ध नहीं होगा। निषाद राज ने कहा, ठीक तो है, यह बिना पता लगाए कि भरत किस अभिप्राय से आ रहे हैं, युद्ध के लिए प्रस्तुत हो जाना भी ठीक नहीं। चलकर देखें कि श्री भरत का अभिप्राय क्या है, मित्र का, शत्रु का या उदासीन का, और तब वैसा कार्य किया जाए। बुझी मित्र अरि मध्य गति, तस तब करऊ आई। निषाद राज भेंट आदि लेकर श्री भरत की परीक्षा लेने की भावना से चलते हैं। देखिए केंद्र कैसे परिवर्तित होता है, अनजाने ही एक नई बात होने जा रही है। श्री भरत निषाद को आते देख गुरु वशिष्ठ से पूछते हैं, ये सामने कौन आ रहे हैं? गुरु वशिष्ठ को लगा कि परिचय तो ऐसा दें जिससे ये पहले ही उन्हें पहचान लें। उन्होंने पहला वाक्य यही कहा, ये राम के मित्र हैं। वैसे गुरु वशिष्ठ अन्य रूप से भी उनका परिचय दे सकते थे। वे पहले निषाद का नाम बताते, फिर जाति आदि का वर्णन करते, पर यह सब उन्होंने पहले नहीं कहा। केवल यही बोले, ये राम के सखा हैं, और फिर कहा, इनका नाम गुह है, ये जाति के निषाद हैं। लेकिन श्री भरत ने क्या सुना? श्री भरत ने बस इतना ही सुना कि ये श्री राम के सखा हैं। इसके बाद उनके नाम, जाति आदि का श्री भरत के सामने कोई महत्व नहीं था और एक नई बात हो गई। अब तक की परंपरा थी कि राजा रथ पर रहते और सेवक नीचे, पर गुह निषाद को देख राजा भरत उनसे मिलने रथ से उतर पड़े। यद्यपि उस यह उस समय की प्रचलित परंपरा के प्रतिकूल बात थी, पर श्री भरत को उसकी कोई चिंता नहीं। उनके सामने बस यही बात थी कि ये राम के सखा हैं, अतः राम के हैं, और इसीलिए पहला कार्य यह कहा, यह किया राम सखा सुनु संदनु त्यागा, चले उतरी उमगत अनुरागा। ये प्रभु राम के मित्र हैं, सुनते ही उन्होंने रथ छोड़ दिया और रथ से उतर प्रेम में उमंगते हुए चले और एक नया दृश्य उपस्थित हो गया। करत दंडवत देखित ही भरत लीन उर लाई, मनहु लखन सन भेंट भई, प्रभु न हृदय समाई। एक सम्राट के पुत्र ने, राज्य के उत्तराधिकारी ने दौड़कर निषाद राज को उठाकर हृदय से लगा लिया। आंखों से अश्रुपात हो रहा है, हृदय में प्रेम समाता नहीं, ऐसा लगता है मानो लक्ष्मण से भेंट हो गई हो। गुरु वशिष्ठ यह देख क्षण भर के लिए चौंक पड़े, क्योंकि श्री भरत से मिलने के पूर्व ही निषाद राज ने गुरु वशिष्ठ को अपनी वर्ण मर्यादा के अनुरूप दूर से ही प्रणाम किया था। देखी दूरी ते कही निज नामू, कीन्ह मुनि सही दंड प्रणामू। गुरुदेव ने उन्हें आशीर्वाद दिया, पर श्री भरत केवल आशीर्वाद देकर नहीं रह गए, उन्होंने रथ से उतर कर केवट को गले से लगा लिया। आजकल के कई धर्म धुरंधर कहते हैं कि श्री भरत का तथा भगवान राम का केवट को गले लगाना वर्णाश्रम धर्म के विपरीत था। ऐसे लोग यह सोचकर संतोष कर लेते हैं कि केवट से मिलने के बाद भगवान राम और भरत ने स्नान कर लिया होगा। ऐसे धर्मज्ञों को शत शत नमन। कम से कम गोस्वामी जी को यह स्वीकार नहीं कि भगवान राम केवट से मिलने के बाद स्नान करें तो शुद्ध होंगे। हमारी मान्यताएं इतनी संकीर्ण हो गई हैं जिसकी कल्पना गोस्वामी जी का धर्म नहीं कर पाता। भगवान राम तो परम उदार हैं। उनके चरित्र का गौरव कैसा है? लोग दो प्रकार के होते हैं, एक पवित्र होते हैं, दूसरे पावन। पवित्र लोगों को सदा यह डर लगा रहता है कि कहीं हम अपवित्र न हो जाएं, और पावन की विशेषता यह है कि जो अपवित्र है वे भी उनके स्पर्श से पवित्र हो जाते हैं। जहाँ पर पवित्रता की कमी है वहाँ यह डर लगना स्वाभाविक है कि कहीं हमारी पवित्रता छिन न जाए। एक सांकेतिक कथा आती है। भगवान राम महर्षि विश्वामित्र के साथ जनकपुर की ओर जाते हैं। जनकपुर में कौन है? आद्याशक्ति भगवती श्री जानकी जी। और वहाँ के सम्राट हैं ज्ञानियों के अग्रगण्य विदेहराज जनक, जिनके बारे में कहा गया है जासु ज्ञान रवि भवन सिनासा। और सीता जी कौन है? जनक सुता जग जननी जानकी, अतिशय प्रिय करुणा निधान की। ताके जुग पद कमल मनावऊं, जासु कृपा निर्मल मति पावऊं। वे हैं निर्मल मति को देने वाली, जिनका नाम लेकर स्त्रियां पातिव्रत धर्म में आरूढ़ होती हैं। पर जब भगवान राम विश्वामित्र के साथ जनकपुर की ओर चलने लगे तो गोस्वामी जी ने रास्ते में किसे खड़ा कर देते हैं? आश्रम एक दीख मग माही, खग मृग जीव जंतु तह नाही। रास्ते में एक आश्रम दिखाई पड़ता है जहाँ न कोई मनुष्य है, न पशु, न पक्षी, केवल एक पत्थर की शिला पड़ी हुई है।
भगवान राम उसे देखकर विश्वामित्र से पूछते हैं, यह क्या है? यहाँ लाने का गोस्वामी जी का अभिप्राय यह था कि प्रभु आप जनकपुर बाद में जाइएगा, परम ज्ञानी जनक से बाद में मिलिएगा, पहले इस जड़ पत्थर से मिलिए। ज्ञानी से आपका मिलना उतना आवश्यक नहीं जितना इस जड़ को आपके दर्शन का आवश्यक है। पतिव्रताओं की शिरोमणि श्री जानकी जी तो दिव्य स्वरूपा हैं। उनसे मिलने के पूर्व आप उससे मिल लीजिए जो पातिव्रत धर्मच्युत हो चुकी है। किंतु क्या पतिव्रता शिरोमणि आद्या शक्ति जानकी जी और पातिव्रत से च्युत अहल्या, इन दोनों में कोई तुलना हो सकती है? तथापि यही वह समन्वय सूत्र है जिसे गोस्वामी जी रखते हैं। श्री राघवेंद्र ने पत्थर की शिला देखकर महर्षि से पूछा, गुरुदेव यह क्या है? राघवेंद्र देख नहीं रहे, यह पत्थर की शिला है। तो गुरुदेव यह पत्थर की शिला ही थी क्या? नहीं नहीं, थी तो नहीं, पर इसे पत्थर बना दिया गया है। जो ही प्रभु ने यह सुना तो उन्हें अपने पूर्व अवतार का स्मरण हो आया। भगवान को सतयुग की बात याद हो आई कि मेरे भक्त ने मुझे पत्थर के खंभे से प्रकट किया था। जब प्रहलाद को हिरण्यकश्यपु ने पत्थर के खंभे से बांधकर पूछा था कि क्या तेरा भगवान इस पत्थर के खंभे में है, तो प्रहलाद ने कहा था हाँ है, और तब उसने मुझे प्रकट करके दिखला दिया था। आज मेरे सामने पत्थर है और अगर मैं इस पत्थर से भक्त प्रकट करके न दिखला पाया तो मेरी भगवत्ता ही व्यर्थ है। अगर भक्त ने मुझे पत्थर से प्रकट कर दिया तो मेरी सार्थकता भी तो तभी होगी जब मैं भी पत्थर से भक्त को जन्म दे सकूँ। तभी तो भगवान और भक्त की पूर्णता होगी। और इसीलिए प्रभु शिला के बारे में पूछते हैं। पूछा मुनि ही शिला प्रभु देखी, सकल कथा मुनि कहा विशेषी। मुनि से सारी कथा सुनकर प्रभु ने कहा, गुरुदेव अब आपकी क्या आज्ञा है? गुरुदेव बोले, अपना चरण इसके मस्तक पर रख दो। यह सुनकर प्रभु व्याकुल हो उठे। मैं अपना चरण किसी के मस्तक पर रखूं यह तो उचित नहीं। लोग यही समझेंगे कि इसको पतिता समझकर ही भगवान ने अपना चरण इसके मस्तक पर रखा। प्रभु बड़े संकोच में पड़ गए। गुरुदेव उनकी उलझन ताड़ गए। बोले, राघवेंद्र, मैं यह आज्ञा अपनी ओर से नहीं दे रहा हूँ। मुझे अहल्या की ध्वनि सुनाई पड़ रही है। अहल्या प्रस्तर है, पर मैं उसकी भावना को समझ रहा हूँ। वह चाहती है कि तुम अपने चरण उसके मस्तक पर रखो। गौतम नारी श्राप बस उपल देह धरि धीर, चरण कमल रज चाहती कृपा करहु रघुबीर। प्रभु बड़े उलझन में पड़े। इधर गुरुदेव की आज्ञा, उधर शापग्रस्ता पूजा ब्राह्मणी के सिर पर पैर रखने का संकोच। प्रभु जब अपनी ओर से कृपा करते हैं तो दो रूपों में करते हैं, या तो नेत्रों से राम कृपा करी चितवा जाही, या हाथ से कर परसा सुग्रीव शरीरा। पर गुरुदेव का तात्पर्य था, राघवेंद्र अहल्या यह कह रही है कि मुझ पर न तो नेत्र द्वारा कृपा कीजिए न भुजा द्वारा, मुझ पर तो चरण द्वारा ही कृपा कीजिए। प्रभु ने पूछा क्यों? विश्वामित्र बोले, अहल्या कहती है यदि आप नेत्रों से कृपा करने जाएंगे तो आपको मेरा चरित्र दिखाई पड़ेगा।
और तब आप कृपा नहीं कर पाएंगे। अतः आप आंख मूंद लीजिए। यह मत देखिए कि मैंने क्या किया है। यदि आप भुजाओं द्वारा कृपा करना चाहें तो इन भुजाओं में तो मैंने अधर्मियों, आपने अधर्मियों को दंड देने के लिए धनुष बाण धारण किया है। यदि आप भुजा उठाएंगे तो मुझे लगेगा कि कहीं आप मुझे दंड देने के लिए भुजा नहीं उठा रहे हैं। अतः आप भुजा द्वारा मुझ पर कृपा मत कीजिए। यदि आप कृपा करना चाहते हैं तो उन चरणों द्वारा कृपा कीजिए जिनसे गंगा निकली है। इस गंगा ने कभी किसी नदी या नाले से नहीं पूछा कि तुम पवित्र हो या अपवित्र। जो जैसा आया गंगा ने उसे अपने में एकाकार करके पवित्र कर दिया। एक नदिया एक नार कहावत मैं लहू नीर भरो, जब दोनों मिल एक बरन भय सुरसरी नाम परो। अतः प्रभु ही चरण ही ठीक हैं, जो गंगा के उद्गम स्थल हैं, उस गंगा के जो अपावन को पावन बनाती है, जिनका द्वार कभी किसी के लिए बंद नहीं होता। प्रभु ने बड़े संकोच से अहल्या के मस्तक पर अपना सिर रखा, अपना पैर रखा तो अहल्या प्रकट हो गई। परसद पद पावन शोक न सावन, प्रकट भई तप पुंज सही, देखत रघुनायक जन सुखदायक, सन्मुख होई कर जोरी रही। गौतम ने अहल्या का त्याग कर दिया था कि इस अपवित्र का संग करके हम भी अपवित्र हो जाएंगे। समाज ने यह कहकर उसका त्याग कर दिया कि यह अपावन है, इसके रहने से समाज की पवित्रता नष्ट हो जाएगी। पर जब पावनम पावनानाम प्रभु ने करुणा कर उसका स्पर्श किया तो वह दिव्य शरीर धारणी तपोमयी अहल्या हाथ जोड़कर प्रकट हो गई। बोली, प्रभु आज मैं धन्य हो गई। जो लाभ भगवान शंकर को मिला था वही लाभ आज मुझे मिला। देखूं भरी लोचन हरि भव मोचन, यह लाभ शंकर जाना। कामारी शंकर ने काम को जीतकर जो लाभ प्राप्त किया था, कामग्रस्ता अहल्या ने वही प्रभु कृपा से प्राप्त कर लिया। प्रभु की महिमा यह रही कि उन्होंने दोनों को समान ही वस्तु दी, फिर भी प्रभु संकोच में पड़े हैं। भले ही गुरुदेव की आज्ञा का पालन हो गया, फिर भी प्रभु को भीतर ही भीतर कुछ लग रहा है। विनय पत्रिका में गोस्वामी जी लिखते हैं, शिला साप संताप विगत भई, परसत पावन पाऊ, दई सुगति सोनहेरी हर्ष हिय, चरण चयन हुए को पछताऊ। प्रभु को पछतावा होता है कि ऋषि पत्नी का मेरे चरण से स्पर्श हो गया। लोक दृष्टि में मैंने अहल्या का अनादर किया, पर अहल्या स्वयं इसकी सुंदर व्याख्या कर देती है। उन्होंने कहा, महाराज आपके चरणों की बड़ी विशेषता है। आपने शंकर जी पर कृपा तो की थी, पर मुझ पर कृपा करके आपने मुझे शिव ही बना दिया। कैसे? शंकर जी नग्न रहते हैं, वे तो ज्ञानमय हैं। लोक दृष्टि से यहाँ मेरा चरित्र भी नग्न हो गया था। आप मेरी अपवित्रता जान गए। शिव के कंठ में विष की नीलिमा है, तो यहाँ मुझ में भी कलंक की नीलिमा है। इस प्रकार नग्नता और नीलिमा दोनों मुझ में विद्यमान थी।
आपने देखा कि ये दोनों वस्तुएं तो इनके पास हैं, पर सिर पर गंगा नहीं है। अतः आपने अपने चरणों को जिनसे गंगा निकली है मेरे सिर पर रख मुझे शिव बना दिया। जो अशिव को शिव बना दे, यही तो आपकी महान करुणा है। और अहल्या प्रसन्न हो चली जाती है। तब श्री राघवेंद्र ने गुरुदेव से पूछा, गुरुदेव यदि कोई पाप हो जाए तो उसका प्रायश्चित क्या है? गुरुदेव मुस्कुराकर बोले, क्या अहल्या का स्पर्श हो जाने से पाप का अनुभव कर रहे हैं? प्रभु ने कहा, नहीं नहीं गुरुदेव, मुझे दुख इस बात का है कि मैंने एक महात्मा की पत्नी का चरण से स्पर्श कर दिया। यह मेरी कितनी बड़ी धृष्टता है। अब मैं क्या उपाय करूं जिससे प्रायश्चित हो? और तब गुरुदेव की सलाह पर प्रभु गंगा स्नान करने जाते हैं। गए जहाँ जग पावनी गंगा। गंगा स्नान कर प्रभु को प्रसन्नता हुई। उन्होंने मानो अहल्या से कहा, मैंने अपने चरण तुम्हारे मस्तक पर रखे थे, तो अब अपने चरणोदक को भी अपने सिर पर रख लिया है। अब ठीक हुआ। मैंने तुमको तुच्छ या हीन जानकर दया नहीं की थी। तुम तो हमारी पूज्या हो। यह तो मैंने गुरुदेव की आज्ञा का पालन मात्र किया था। इसका अभिप्राय क्या? जो व्यक्ति पतित का उद्धारक बनने का दावा करता है वह उद्धारक क्या हुआ, वह तो अहंकारी है। यह सामने वाले व्यक्ति के हृदय में ग्लानि को जन्म देता है कि उसे कृपा का पात्र बनना पड़ा। पर भगवान राम की विशेषता यह है कि वे जिस पर कृपा करते हैं उसके हृदय में यह बात नहीं बैठने देना चाहते कि उन्होंने कृपा की, अपितु वे यही बताना चाहते हैं कि तुम्हारे प्रति मेरे व्यवहार में कुछ कमी ही रह गई है। यही बात हम श्री भरत के चरित्र में भी पाते हैं। श्री भरत और निषाद राज का जो मिलन होता है उसके द्वारा गुरुदेव वशिष्ठ को धर्म की एक नई व्याख्या मिल जाती है। ज्यों-ज्यों गुरु वशिष्ठ श्री भरत को परखते जाते हैं, त्यों-त्यों उन्हें अपने में न्यूनता का बोध होने लगता है। उन्हें लगता है कि मुझ में और श्री भरत में अंतर है। मुख से तो निषाद को राम सखा कहता हूँ, पर मेरे मन में उनके राम सखा होने की बात उतनी ध्यान में नहीं रहती जितनी कि उसके निषाद होने की। और इसीलिए उसे आशीर्वाद देते समय मैंने उनसे वर्णाश्रम के अनुकूल दूरी बनाए रखी। मुझमें यह साहस नहीं हुआ कि मैं भी उसे राम सखा के रूप में हृदय से लगा लूँ। और फिर गुरुदेव इसका परिमार्जन भी करते हैं। जब चित्रकूट में श्री भरत और भगवान राम का मिलन हुआ तो वह प्रेम में इतना पूर्ण था कि न तो श्री भरत को अपने भरत होने का भाव रहा और न श्री राम को अपने राम होने का। वैसे प्रभु जब श्री भरत से मिलते हैं तो कुशल क्षेम पूछते हैं कि भरत प्रसन्न तो हो। जब प्रभु लंका से लौटकर भरत से मिले तो प्रभु ने पूछा, भरत कैसे हो? बूझत कृपा निधा कृपा निधि कुशल भरत ही। पर यहाँ चित्रकूट में प्रभु जब भरत से मिले तब न तो कुशल क्षेम ही पूछा और न ही साथ में कौन है।
इन सब बातों की ओर प्रभु का भान ही नहीं था। इसका कारण यह है कि अयोध्या का मिलन अधूरा मिलन है, जबकि चित्रकूट का पूर्ण। अयोध्या का मिलन कभी पूर्ण नहीं हो सकता, वह तो बुद्धि राज्य का मिलन है, जबकि चित्रकूट का मिलन विशुद्ध प्रेमलोक का मिलन है। इसीलिए चित्रकूट का मिलन देख पार्वती जी शंकर जी से कहती हैं, भगवान राम भरत जी से कुछ बोल नहीं रहे हैं। शंकर जी ने कहा, पार्वती, बोलना क्या बड़ी ऊंची बात है। को किछु कहई न को किछु पूछा, प्रेम भरा मन निज गति छूछा। अगर भगवान राम को यह भान रहे कि मैं राम हूँ और वे भरत हैं, तो बोलने समझने की बात हो सकती है, पर जहाँ दोनों ओर न मन हो, न बुद्धि, न चित्त, न अहंकार, तो कौन किससे बोले। परम प्रेम पूरन दो भाई, मन बुद्धि चित्त अहिमति बिसराई, कहु सुप्रेम प्रगट को करही, केहि छाया कविमति अनुसरही। कौन पूछे और किससे पूछे। डूबे सो बोले, नहीं बोले सो अनजान। प्रेम रस की ऐसी ही अद्वितीय अवस्था होती है। एक दिन श्री कृष्ण ने एक सखी के मुख पर सुंदर पत्रावली का निर्माण किया। प्राचीन काल में मुख पर श्रृंगार किया जाता था, पत्रावली निर्मित की जाती थी। जब गोपी के मुख पर पत्रावली बन गई तो उसे बड़ा गर्व हुआ कि श्री कृष्ण मेरे सौंदर्य के प्रति इतने आकृष्ट हैं कि उन्होंने मेरे मुख पर इतना सुंदर चित्र बनाया। उसने सोचा कि इसे राधा को दिखाऊं। श्री राधा के पास जाकर बोली, देखो मेरे मुख पर सुंदर पत्रावली बनी है। राधा जी ने देखकर कहा, हाँ बड़ी सुंदर हुई है, और यह कहकर वे चुप हो गई। सखी ने सोचा था कि राधा जी उससे अवश्य पूछेंगी कि यह किसने बनाई, पर उन्होंने कुछ न पूछते देख स्वयं बोल रह पड़ी, जानती हो इसे किसने बनाया है? नहीं तो अच्छा मैं ही बता देती हूँ, यह कृष्ण ने बनाई है। गोपी को विश्वास था कि यह सुन राधिका के अंतःकरण में थोड़ी ईर्ष्या की भावना अवश्य जागृत होगी, पर राधा ने केवल इतना कहा, माँ गर्व मुदवह कपोल तलय चकास्ति कांत स्वहस्त रचिता मम मंजिरी भी। सखी, इस बात का गर्व मत करो कि प्रियतम ने तुम्हारे मुख पर पत्रावली का निर्माण किया। क्यों न करूं, कृष्ण ने और किसी के मुख पर तो बनाई नहीं, मुझे सर्वश्रेष्ठ माना तभी तो इसे बनाया। इस पर राधा बोली, नहीं ऐसी बात नहीं, ऐसा श्रृंगार उन्होंने किसी और के मुख पर करने का भी प्रयास किया था। अन्यापि कापि सखी भाजन मीदृशानाम, किसके, बस इतना ही जान लो कि किसी के मुख पे करने की कोशिश की थी पर वह हो नहीं पाया। वास्तव में श्री कृष्ण ने राधा जी के ही मुख पर श्रृंगार करने की चेष्टा की थी। जब वे रंग ले राधा जी के मुख पर पत्रावली बनाने चले तो उनके दिव्य सौंदर्य को देखकर वे इतने भावविह्वल हो गए कि उनके हाथ से तुलिका गिर पड़ी, रंग बिखर गया और अंततः पत्रावली नहीं बन पाई।
अब वास्तव में भाग्यशाली कौन है? वह जिसके मुख पर पत्रावली बनी अथवा वह जिसके मुख पर नहीं बन पाई। जहाँ नहीं बन पाई वहाँ प्रेम इतना था कि मन, बुद्धि और प्राण सब प्रेम में एकाकार हो चुके थे। एकाकार की उस दिव्य स्थिति में बाह्य प्रक्रिया का लोप हो गया था। जहाँ पत्रावली बनी वहाँ तो बुद्धि स्थित और जागृत थी। तो वैसे ही श्री भरत और भगवान राम का जब मिलन हुआ तब मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार प्रेम के उस विशाल समुद्र में डूब गए। उस समय न नाम राम रहे न भरत, केवल एकमात्र प्रेम रह गया। प्रेम भरा मन निज गत छूचा। बस रामायण तो यहीं समाप्त हो जाती है, क्योंकि न राम भरत से बोल रहे हैं और न भरत श्री राम से। दोनों प्रेम रस में डूबे हुए हैं और डूबने वाले को उठाता कौन? केवट। केवट ने देखा कि ये दोनों ऐसे डूबे हैं कि इन्हें गुरुदेव और अन्य लोगों के आने की ओर ध्यान ही नहीं है। तब एक अनोखी बात होती है। आज तब बहुतों ने यह जाना था कि गुरु के द्वारा भगवान की प्राप्ति होती है, पर एक केवट ने गुरु को भगवान की प्राप्ति कराई। यह एक अनोखी घटना थी। गुरु वशिष्ठ कहीं दूर खड़े थे। श्री भरत को यह बताने का ख्याल ही नहीं रहा कि गुरु वशिष्ठ भी आए हैं, तथा भगवान भी पूछना भूल गए कि साथ में कौन-कौन आए हैं। दोनों तो प्रेम रस में डूबे हुए हैं। इन डूबे हुओं को निकालने के लिए केवट को लंबा रस्सा लगाना पड़ा। वे पास जाते हैं और हाथ जोड़कर प्रणाम करते हैं। तिहि अवसर केवट धीरज धरी, जोरी पानी बिनवत प्रणाम करी। फिर धीरे धीरे डूबे हुए प्रभु को निकालना शुरू करते हैं। पहले कहते हैं, प्रभु मुनि वशिष्ठ साथ आए हुए हैं, नाथ साथ मुनिनाथ। फिर कहते हैं, यही नहीं, सभी माताएं भी आई हैं, मातु सकल। अंत में कहते हैं, नगरवासी, सेवक, सेनापति, मंत्री सभी आपके वियोग से व्याकुल होकर आए हैं। नाथ साथ मुनिनाथ के मातु सकल पुर लोग, सेवक सेनप सचिव सब आए विकल वियोग। जो ही प्रभु ने यह सब सुना तो गोस्वामी जी कहते हैं, भगवान राम अब बदल गए। पहले जब भरत आए तब राम कौन थे? उठे राम सुनि प्रेम अधीरा। उस समय ये प्रेमाधीर राम थे। और अब सील सिंधु सुनि गुर आगवनु, सिय समीप राखे रिपुदवनु, चले सवेग राम तेहि काला, धीर धर्म धुर दीन दयाला। ये अधीर राम नहीं, ये धीर राम हैं। पहले प्रेमी राम थे, अब धर्मी राम हैं। गुरहि देखि सानुज अनुरागे, दंड प्रणाम करन प्रभु लागे। प्रभु दौड़ कर जाते हैं और गुरु वशिष्ठ के चरणों में साष्टांग प्रणाम करते हैं। गुरुदेव उनको हृदय से लगा लेते हैं। निषाद राज फिर से गुरुदेव को प्रणाम करते हैं। निषाद राज में कोई अहंकार नहीं। इस बार फिर उन्होंने अपनी वर्ण धर्म परंपरा का पालन करते हुए दूर से ही गुरुदेव को प्रणाम किया। प्रेम पुलकी केवट कही नामू, कीन्ह दूरी ते दंड प्रणामू।
किंतु गुरुदेव आज बदल गए। आज प्रेम भूमि में आकर श्री भरत और भगवान राम के सानिध्य में आकर उनमें इतना परिवर्तन आ गया है कि उन्होंने अब निषाद राज को दूर से ही आशीर्वाद नहीं दिया, वरन वे दौड़े हुए आगे बढ़े। निषाद राज को घबराहट हुई कि क्या हो रहा है, गुरुदेव मर्यादा को कैसे भूले जा रहे हैं। लेकिन राम सखा ऋषि बर बस भेटा, जनु मही लुठत स्नेह समेटा। गुरुदेव ने उन्हें जबरदस्ती हृदय से लगा लिया, मानो जमीन पर लौटते हुए प्रेम को समेट लिया हो। और तब नभ सराहि सुर बरसहि फूला। गुरुदेव के इस कार्य की सराहना करते हुए देवता आकाश से फूल बरसाने लगे। गोस्वामी जी लिखते हैं, एहि सम निपट नीच को नाही, बड़ वशिष्ठ सम को जग माही। इसके समान नीच जाति का संसार में कौन है तथा गुरु वशिष्ठ जैसा श्रेष्ठ कौन है। फिर भी जेहि लखि लख नहु ते अधिक मिले मुदित मुनि राव, सो सीतापति भजन को प्रगट प्रताप प्रभाव। जिस निषाद को देखकर मुनिराज वशिष्ठ लक्ष्मण से भी अधिक आनंदित होकर उनसे मिले, यह सब सीतापति श्री रामचंद्र जी के भजन का प्रत्यक्ष प्रभाव और प्रताप है। गुरु वशिष्ठ और निषाद का मिलन राम प्रेम के उस केंद्र में है जहाँ किसी प्रकार का अलगाव नहीं, जहाँ दो वर्णों की अलग अलग मर्यादाएं आकर एक रस हो गई हैं। और इस केंद्र के मूल में जो व्यक्ति है वे हैं प्रेम मूर्ति श्री भरत। श्री भरत के जीवन में चारों वर्ण और चारों आश्रमों का अपूर्व समन्वय हुआ है। वे ब्राह्मण भी हैं, क्षत्रिय भी हैं, वैश्य और शूद्र भी हैं। इसी प्रकार वे ब्रह्मचारी भी हैं तथा गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यासी भी। वर्णाश्रम धर्म सर्वतोभावेन उनके जीवन में समन्वित हुआ है। श्री भरत ब्राह्मण कैसे हैं? ब्राह्मण का लक्षण बताते हुए गुरु वशिष्ठ कहते हैं, सोचई विप्र जो वेद विहीना, तजी निज धर्म विषय लयलीना। वह ब्राह्मण शोचनीय है जो वेद का ज्ञाता नहीं है तथा जो अपने धर्म का परित्याग कर विषय में लवलीन रहता है। इस कसौटी पर कसने पर श्री भरत से बढ़कर पवित्र ब्राह्मण की कल्पना नहीं की जा सकती। उनके जैसा ज्ञानी, वेदज्ञ तथा विषयों से दूर ब्राह्मण मिलना दुर्लभ है। इसके दृष्टांत स्वरूप गोस्वामी जी अयोध्या कांड में एक विलक्षण रूपक प्रस्तुत करते हैं। पुराणों में कथा आती है कि हिरण्याक्ष नामक दैत्य ने पृथ्वी को चुरा लिया और तब भगवान ने वराह अवतार ले पृथ्वी का उद्धार किया। दूसरी कथा है, एक बार विंध्याचल पर्वत बढ़ने लगा, इसके फलस्वरूप सूर्य का प्रकाश रुकने लगा। तब उस समय महर्षि अगस्त्य ने आकर विंध्याचल को नीचे झुकाया, जिससे संसार को सूर्य का प्रकाश उपलब्ध हुआ। ये दोनों संकेत गोस्वामी जी श्री भरत के लिए देते हैं। गुरु वशिष्ठ और अयोध्या के समस्त पुरवासियों की बुद्धि मानो पृथ्वी है और शोक है हिरण्याक्ष।
शोक के हिरण्याक्ष ने समस्त पुरवासियों की बुद्धि को चुरा लिया। उसका उद्धार किसने किया? गोस्वामी जी लिखते हैं, शोक कनक लोचन मति छोनी, हरि बिमल गुण गण जग जोनी, भरत विवेक वराह विशाला, अनायास उघरी तेहि काला। वह श्री भरत का विवेक रूपी वराह था जिसने लोगों की अपहृत बुद्धि का उद्धार किया। पहले लोग किम कर्तव्य विमूढ़ थे कि जाने किसकी बात रहेगी, श्री भरत की अथवा भगवान राम की। प्रेम की विजय होगी या धर्म जीतेगा। भगवान राम ने तो यहाँ तक कह दिया था कि भरत, जो तुम चाहोगे मैं वही करूँगा। लोग सब भ्रमित थे। ऐसे समय में श्री भरत ने ऐसा विलक्षण निर्णय लिया कि उनके विवेक ने लोगों की दिग्भ्रमित बुद्धि का उद्धार कर दिया। गोस्वामी जी ने दूसरा दृष्टांत देकर इसकी ओर भी पुष्टि की। उन्होंने कहा, कुसुमऊ देखि सनेहु संभारा, बढ़त विधि जिमि घटज निवारा। जैसे अगस्त्य जी ने बढ़ते हुए विंध्याचल को रोका था, वैसे ही भरत जी ने कुछ समय का विचार कर अपने उमड़ते हुए प्रेम को संभाल लिया। कथा आती है कि विंध्याचल पर्वत ने सूर्य से कहा, आप जैसे सुमेरु पर्वत की परिक्रमा करते हैं, उसी प्रकार मेरी भी परिक्रमा कीजिए। सूर्य ने कहा, ऐसा करने के लिए मैं स्वतंत्र नहीं हूँ, मैं तो ईश्वर के नियमों से बाध्य हूँ। विंध्याचल ने कहा, आप, हम आपके प्रकाश को रोक लेंगे, और यह कहकर विंध्याचल बढ़ने लगा। इसके फलस्वरूप सूर्य का प्रकाश रुकने लगा। ऐसे समय में वहाँ मुनि अगस्त्य आए। उन्हें देखकर विंध्याचल ने साष्टांग प्रणाम किया और पूछा, प्रभु क्या आज्ञा है? अगस्त्य ने कहा, जब तक मैं लौट कर न आऊं तुम इसी प्रकार पड़े रहो। और कहा जाता है कि अगस्त्य जी दक्षिण भारत में जाकर वहीं बस गए, फिर लौटे नहीं। तब से विंध्याचल पड़ा ही हुआ है, उठा नहीं। प्रतीकात्मक अर्थों में इस कथा का तात्पर्य क्या हुआ? यह जो लौकैषणा है, अपने को ऊपर उठाने की आकांक्षा है, यही विंध्याचल पर्वत है। विंध्याचल की यह आकांक्षा सबके मन में पाई जाती है। प्रत्येक यही चाहता है कि मैं प्रकाश का केंद्र बिंदु बन जाऊं, मेरे चारों ओर प्रकाश रहे। और प्रकाश की आकांक्षा कभी-कभी व्यक्ति को अंधकार का प्रेमी बना देती है। जब सूर्य ने विंध्याचल से कहा, मैं तुम्हारी परिक्रमा नहीं करूंगा, तो विंध्याचल ने कहा, मैं तुम्हारा प्रकाश संसार में फैलने नहीं दूंगा। ऐसे समय में अगस्त्य आते हैं। ये अगस्त्य कौन हैं? वे हैं विवेक। इनका नाम है कुंभज। कुंभ अर्थात घड़े से जिसका जन्म हुआ हो, वह है कुंभज। फिर कथा आती है कि अगस्त्य ने समुद्र को पी लिया था। घड़े में समुद्र कभी नहीं समा सकता।
पर घड़े के बेटे ने समुद्र को पी लिया, इसका तात्पर्य बड़ा गंभीर है। मनुष्य का शरीर है तो छोटा, पर इसमें जन्म लेने वाला विवेक रूपी अगस्त्य सारे भवसागर को पी सकता है। और विवेक की महिमा यह है कि जब विवेक रूपी अगस्त्य आते हैं तो विंध्याचल जैसा कठोर पर्वत भी भले ही उसमें लाखों कमियां हों, उनके सामने झुक जाता है, उन्हें नमन करता है। एक सज्जन ने कहा, अगस्त्य तो बड़े छली निकले। विंध्याचल ने उन्हें प्रणाम किया, पर उन्होंने उसे हमेशा के लिए लिटा दिया। यह बात सही नहीं है। गोस्वामी जी ने रामायण में इसका उत्तर दिया है। लोगों ने बीच में विंध्याचल से कहा, तुम उठ जाओ, अगस्त्य अब कभी लौटेंगे नहीं, तुम्हें धोखा दिया गया है। विंध्याचल बोला, नहीं नहीं, हम संत की आज्ञा का पालन करेंगे ही, चाहे जो भी हो जाए। और परिणाम क्या हुआ? संत की आज्ञा का पालन का फल उसे मिल गया। विंध्याचल तो तरस रहा था कि सूर्य मेरी परिक्रमा करे, पर एक दिन उसने देखा कि उसके ही एक शिखर चित्रकूट पर भगवान राम चले आ रहे हैं। भगवान राम कौन है? रोम रोम प्रति लागे कोटि ब्रह्मांड। वे जिनके रोम रोम में करोड़ों ब्रह्मांड बसे हुए हैं। भगवान राम ने आकर कहा कि मैं चित्रकूट में रहूँगा। तो विंध्याचल को लगा मैं तरस रहा था कि एक सूर्य मेरी परिक्रमा करे, पर जिनके रोम रोम में कोटि कोटि सूर्य विराजमान हैं, वे ब्रह्मा ही अब मेरी परिक्रमा करने लगे। तो इससे बढ़कर मेरा सौभाग्य और क्या हो सकता है? संत की आज्ञा पालन का इससे बढ़कर फल और क्या होगा? तभी तो गोस्वामी जी ने लिखा, बिंधी मुदित मन सुखुन समाई, श्रम बिनु विपुल बड़ाई पाई। विंध्याचल बहुत आनंदित हुआ, उसके मन में सुख समाता नहीं, बिना परिश्रम के ही उसने इतनी विपुल बढ़ाई प्राप्त कर ली। संत की आज्ञा से जब व्यक्ति नमन करता है, अपने अहम का परित्याग करता है, तब भगवत प्राप्ति के रूप में उसकी आकांक्षा पूर्ण होती है। श्री भरत का विवेक मुनि अगस्त्य के समान है, जो लोगों के अहम का नाश कर उनकी बुद्धि को शुद्ध करता है। श्री भरत से बढ़कर ब्राह्मण धर्म का आस्थावान रूप और कौन हो सकता है? क्षत्रिय के रूप में भी श्री भरत अद्वितीय हैं। गोस्वामी जी कहते हैं कि वह क्षत्रिय शोक करने योग्य है। सोचई नृपति जो नीति न जाना, जही न प्रजा प्रिय प्राण समाना। जो नीति से अनभिज्ञ है तथा जिसे अपनी प्रजा प्राणों के समान प्यारी नहीं है, इसमें भी श्री भरत की बराबरी कोई क्या करेगा? श्री हनुमान जी के मन में एक क्षण के लिए प्रश्न आ गया था कि लंका के युद्ध में भरत लड़ने क्यों नहीं आए? श्री भरत भगवान के इतने बड़े भक्त कहे जाते हैं तो वे उनकी सहायता के लिए क्यों नहीं आए? भगवान राम ने सोचा कि अब इन दोनों भक्तों को, महान संतों को मिला ही दें। दोनों एक दूसरे को ज़रा समझ लें तो अच्छा रहेगा। श्री लक्ष्मण जी को शक्ति लगी, हनुमान जी को भगवान राम की आज्ञा हुई औषधि ले आने की।
भगवान राम के मन में एक दूसरी भी बात थी। यह ठीक है कि हनुमान जी लक्ष्मण जी के लिए दवा लेने जा रहे हैं, पर हनुमान जी को भी दवा की आवश्यकता है और उन्हें लगा कि इसके लिए श्री भरत से बढ़कर परम वैद्य मिलना कठिन है। और क्या हुआ? जब हनुमान जी औषधि का पर्वत ले लौटने लगे तो इन्हें अचानक ध्यान आया कि अयोध्या में ज़रा देखते चलें कि भरत जी की क्या अवस्था है। जब वे अयोध्या के ऊपर आए तो उन्हें भगवान के इस कथन की सत्यता की कि भरत भाई भरत जस राव, भरत जैसा दूसरा राजा क्या होगा, पूरी पूरी अनुभूति हुई। हनुमान जी ने देखा सारी अयोध्या सोई पड़ी है, एकमात्र एक व्यक्ति अयोध्या के कहे जाने वाले राजा श्री भरत हाथ में धनुष बाण लिए सजग भाव से खड़े पहरा दे रहे हैं। उनके मन में यही भाव है कि यह अयोध्या भगवान की थाती है, यहाँ के लोग भगवान की प्रजा हैं, इनकी रक्षा ही मेरा कर्तव्य है। नियम तो यह है कि राजा सोता है और प्रहरी पहरा देते हैं, पर यहाँ प्रजा सो रही है और राजा पहरा दे रहा है। हनुमान जी और भरत जी दोनों ने एक दूसरे को देखा और दोनों के मन में अलग अलग विचार उठे। हनुमान जी तो श्री भरत को परखने की चेष्टा कर रहे हैं और इधर श्री भरत के मन में अचानक बात आई, देखा भरत विशाल अति निशाचर मन अनुमानी। यह कोई विशाल निशाचर है। वैसे तो उनके मन में ऐसी बात नहीं उठनी चाहिए थी, पर उनके मन में कौतुकी प्रभु जो बैठे हुए हैं, उन्हीं ने मानो प्रेरणा दी, भरत बाण चलाओ, लेकिन जरा ध्यान रखना, देखो संसार का सबसे बड़ा संत और निशाचर दोनों इसमें एक साथ लगे हुए हैं। बाण ऐसा चलाना कि निशाचर मरे और संत बचे। वैसे तो बाण मेरे पास भी हैं और मैं भी इसे मार सकता हूँ, पर जहाँ संत और निशाचर दोनों हों वहाँ मुझे बड़ी कठिनाई होती है, इसीलिए मैंने इसे तुम्हारे पास भेजा है। श्री हनुमान जी में अज्ञान और अहंकार का लेश भी नहीं है, पर प्रभु अपनी लीला में दोनों भक्तों को एक दूसरे का गौरव बताना चाहते हैं। इसीलिए क्षण भर के लिए हनुमान जी के मन में यह विचार उठ गया था कि लक्ष्मण जी तो मूर्छित पड़े हैं, अब मेरे सिवा और कोई औषधि नहीं ला सकता। और अब जब हनुमान जी औषधि लेकर चले तो भगवान ने श्री भरत को प्रेरणा दी कि बाण चलाओ। श्री भरत ने बाण चलाया, बिनु फर सायक मारेउ, बिना फर का बाण चलाया। और जब श्री हनुमान जी गिरने लगे तो अंतर्यामी प्रभु ने मुस्कुराकर कहा, देखो हनुमान, तुम दूसरे की मूर्छा दूर करने दवा लेकर जा रहे हो और स्वयं मूर्छित होकर गिर रहे हो। दवा तुम्हारे पास में है, फिर भी मूर्छा दूर नहीं हो पा रही है। अतः यह जान लेना कि दवा रहते हुए भी व्यक्ति मूर्छित हो सकता है।
हनुमान जी जब गिरे तो कैसे गिरे? परे वो मुरुछ मही लागत सायक, सुमिरत राम राम रघुनायक। प्रभु का नाम लेते हुए गिरे। श्री भरत जी यह सुनकर अत्यंत व्याकुल हो गए। परम संत की आंखों में आंसू भर आए। वे सोचने लगे, मैं कितना भागा हूँ, कितना पापी हूँ। आज तक मेरे द्वारा केवल अपराध ही अपराध हुआ। एक महान संत और भक्त को भी नहीं पहचान पाया। उस पर बाण चला दिया। भरत जी को जीवन भर ग्लानि रही कि जो करनी समुझई प्रभु मोरी, नहीं निस्तर कलप सत कोरी। वे हनुमान जी के समीप जाते हैं और उन्हें जगाने का प्रयास करते हैं, पर हनुमान जी की मूर्छा दूर नहीं होती। हनुमान जी भगवान राम को हृदय में रखते हैं। भगवान राम का रूप उनकी मूर्छा को दूर नहीं कर सका। वे भगवान का नाम लेते हुए गिरे। नाम के द्वारा भी उनकी मूर्छा दूर नहीं हुई। तब भरत जी ने निर्णय लिया, बस अब मैं अपने प्राण ही छोड़ दूंगा। जब इतने बड़े संत का मेरे द्वारा विनाश हो गया, तब इस जीवन को रखने से क्या लाभ। अंतर्यामी प्रभु ने भीतर से कहा, भरत, दवा तो तुम्हारे पास ही है, उसे छिपाओ मत, अब कृपणता न करो। वही दवा दोगे तभी इसकी मूर्छा दूर होगी। और तब सचमुच जो औषध भगवान निकलवाना चाहते थे वह भरत जी के हृदय से प्रकट हुई। चारों ओर से निराश भरत जी के मुंह से प्रथम और अंतिम बार यह वाक्य निकला, जो मोरे मन वच अरु काया, प्रीति राम पद कमल अमाया, तो कपि हो विगत श्रमसूला, जो मो पर रघुपति अनुकूला। यदि मेरे अंतःकरण में मन, कर्म और वचन से प्रभु के चरणों में निष्कपट प्रेम हो तो यह वानर थकावट और पीड़ा से रहित हो जाए। इतना कहना था कि हनुमान जी की मूर्छा दूर हो गई। भगवान ने मानो संकेत दिया कि भरत, दवा को प्रकट करने के लिए ही मैंने हनुमान को तुम्हारे पास भेजा था। जहाँ मेरा नाम और रूप असफल हो गया, वहाँ तुम्हारी भक्ति और प्रेम की दिव्य अमृत रूपी औषध ने बंदर को चैतन्य कर दिया। अब हनुमान जी को श्री भरत की महानता का ज्ञान हुआ और उन्हें बोध हुआ कि श्री भरत अयोध्या में क्यों बैठे हुए हैं। हनुमान जी हैं भगवान राम के बाण और श्री भरत हैं उनके धनुष। जिमि अमोघ रघुपति कर बाना, एहि भांति चले हनुमाना। भगवान राम ने सोचा, हनुमान तुम तो मेरे बाण हो, तुम्हें अपने धनुष से मिलवा दूं। बाण और धनुष में अंतर क्या है? बाण चल कर कार्य करता है और धनुष अचल रहकर। धनुष कभी चलता दिखाई नहीं देता, पर प्रत्येक व्यक्ति जानता है कि जो बाण चल रहा है वह उस अचल धनुष की प्रेरणा से, उसी की क्षमता से चल रहा है। हनुमान जी को अनुभव हुआ कि श्री भरत अचल रहकर भी अयोध्या में बैठे कितनी बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं। अंत में जब श्री भरत ने उनसे कहा, चढ़ु मम सायक साइल समेता, पठवहु तो ही जहाँ कृपा निकेता।
तुम पर्वत सहित मेरे बाण पर चढ़ जाओ, मैं तुमको वहाँ भेज दूँ जहाँ कृपा के धाम श्री राम जी हैं। तो हनुमान जी के मन में क्षण भर के लिए अभिमान हो आया। सुनि कपि मन उपजा अभिमाना, मोरे भार चलही किमि बाना। मेरे भार से यह बाण कैसे चल पाएगा? पर तुरंत ही श्री भरत की महानता का स्मरण कर उनका हृदय गदगद हो गया। उन्हें लगा कि अभी तक तो मैंने शस्त्रों में ब्रह्मास्त्र, नारायणास्त्र, पाशुपतास्त्र आदि हजारों शस्त्रों और अस्त्रों का नाम सुना था, पर ऐसा बाण जो जीव को भगवान के पास पहुंचा दे कहीं नहीं सुना। यह तो केवल भरत के लिए ही संभव है। उन्होंने श्री भरत के चरणों में प्रणाम करके कहा कि मैं आपकी कृपा का आश्रय ले बाण की तरह ही चला जाऊंगा। और जब वे वहां से चले तो भरत बाहुबल सील गुण प्रभुपद प्रीति अपार, मन महु जात सराहत पुनि पुनि पवन कुमार। श्री भरत के बाहुबल शील गुण और प्रभु चरणों में उनके अपार प्रेम की सराहना करते हुए चले। उनके अंतःकरण में अपार संतोष और सुख हुआ। उनके भीतर की शंका उठी थी कि श्री भरत भगवान राम की ओर से लड़ने लंका क्यों नहीं आए, वह दूर हो गई। उन्होंने जान लिया कि श्री भरत किस प्रकार अयोध्या में रहकर ही महान लड़ाई लड़ रहे हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि श्री भरत जैसा क्षत्रिय दुर्लभ है। श्री भरत श्रेष्ठ वैश्य भी हैं। वैश्य धर्म का निरूपण करते हुए गुरु वशिष्ठ ने कहा था, सोचयु बसु कृपन धनवानु, जो न अतिथि शिव भगति सुजानु। वह वैश्य सोच के योग्य है जो धनवान होकर भी कृपण है, जो शंकर जी का भक्त नहीं और जो अतिथि प्रेमी नहीं। वैश्य अर्थ प्रधान होता है और इस नाते उसका कर्तव्य है कि जो धन प्राप्त है उसका लोक कल्याण में उपयोग करे। वैश्य को उदर का स्वरूप माना जाता है। जिस प्रकार उदर भोजन को अपने पास न रखकर रक्त के रूप में सारे शरीर में प्रवाहित कर देता है, उसी प्रकार वैश्य का धर्म है कि वह अपने धन को समाज के कल्याण के लिए लगाए। फिर कहा गया है कि वैश्य को शंकर जी का भक्त होना चाहिए। शंकर जी की भक्ति का तात्पर्य पूरे अर्थों में लेना चाहिए। शंकर जी की प्रतिमा का पूजन करना, उस पर जल चढ़ाना, चंदन चढ़ाना, यह उनकी भक्ति का एक रूप है। पर भक्ति की पूर्णता तब होगी जब मन भी पूरी तरह शंकर जी के प्रति समर्पित हो। आपके यहाँ जब कोई व्यक्ति आता है तो आप उसे स्नान कराते हैं, भोजन कराते हैं, वस्त्र अर्पित करते हैं, साथ ही यह ध्यान भी रखते हैं कि उनके मन को किसी प्रकार का कष्ट न हो। यदि कोई शंकर जी की पूजा रावण की तरह करे तो वह अधूरी पूजा है, और यदि भगवान राम की तरह करे तो वह पूरी है। रावण भी शंकर जी की पूजा करता है, पर उनके प्रति आंतरिकता और विश्वास न होने के कारण वह अपना सब कुछ गंवा बैठता है। इसीलिए रामायण में कहा गया कि शंकर जी का सच्चा भक्त वह है जो शिव का विश्वासी है, जो शिव के चरित्र को अपने जीवन में उतारता है। वैश्य को शिव का भक्त होना चाहिए, क्योंकि संसार में शिव के समान कोई दानी नहीं है। गोस्वामी जी विनय पत्रिका में लिखते हैं, दानी कहूँ शंकर समनाही, दीन दयालु दिबोई भावई, जाचक सदा सुहाई। उन्हें सदा देना ही अच्छा लगता है, फिर वे सदा नग्न रहते हैं। कवितावली रामायण में गोस्वामी जी ने लिखा है कि कोई मांगने वाला शिवजी के पास आया, पर शिवजी को देखकर वह घबरा गया। सोचा जब वे स्वयं नग्न हैं तब दूसरे को क्या देंगे। शंकर जी ने तुरंत उनसे कहा, नागो फिरई कहई मागनो देखी, न खागो कछु जनी मांगिए थोरो। यहाँ कोई कमी नहीं है, थोड़ा मत मांगना। इसका अभिप्राय यह है कि जो नग्न है, जिसे अपने वस्त्र की चिंता नहीं, जो केवल दूसरों के वस्त्र की चिंता कर रहा है, वही तो महान दाता है। यह शिव की उदारता की पराकाष्ठा है। उन्होंने अपने रहने के लिए मकान ढूंढा शमशान में, और वहाँ भी कोई घर बनाया नहीं, रहते हैं खुले में। शिव का दर्शन यह है कि संसार में कोई चाहे कितना भी सुंदर घर क्यों न बनाए, कुछ दिन बाद वह छोटा और पुराना लगने लगेगा। यदि वह उसे अपना मानेगा, उस पर अधिकार की वृत्ति रखेगा, तो यह उसका भ्रम ही होगा। एक दिन घर वाले उसे घर से निकाल बाहर करेंगे। इसीलिए शंकर जी ने सोचा, सारे घर बनाने वाले अंत में घर से निकाल बाहर किए जाकर जहाँ पहुँचाए जाते हैं, वह जगत सबसे बढ़िया है। सब वहीं पर आएंगे, सबसे भेंट होगी, सबसे गले मिलेंगे, कहेंगे अब हम और तुम बराबर हो गए, तुम घर से निकाले गए हो और हमारा घर है ही नहीं। शिवजी चिता की राख अपने शरीर में लगाते हैं। इसका अभिप्राय क्या? व्यक्ति जब तक जीवित है लोग उसे पवित्र मानते हैं, पर उसके मरने के बाद उसके शव को छूने से स्नान करना पड़ता है। कहते हैं अपवित्र हो गए। जब तक उसके प्रति स्वार्थ था तब तक वह पवित्र था, अब तो कुछ करेगा धरेगा नहीं, तब अपवित्र ही है। उसको छूकर नहाना पड़ता है। तभी तो सूरदास जी ने कहा है, जा दिन मन पंछी उड़ी जहे, ता दिन तेरे मन तरुवर के सबय पात छरी जहे। घर के कही है बेगही काढ़ो, भूत गए को खइये। जा प्रीतम सो प्रीति घनेरी, सो देखी डरिए। चिता भस्म अनासक्ति की प्रतीक है। इसके माध्यम से भगवान शंकर यह बताना चाहते हैं, चाहे जो बनाओ चाहे जो कर लो, पर उसमें आसक्त मत हो। अनासक्त भाव से कर्म करो, यही शिव की दृष्टि है। शिव अतिथि भक्त भी हैं, इसीलिए वैश्य के लिए कहा गया कि उसे अतिथि भक्त होना चाहिए। शिव जी अतिथि हैं। रामायण भगवान राम की कथा।
अतिथि पूज्य प्रियतम पुरारिके कामद धन दारिद दवारिके। शंकर जी के लिए भगवान राम का चरित्र ही पूज्य अतिथि है। हम लोगों के यहाँ अतिथि की बड़ी मर्यादा है। अतिथि वह है जिसके आने का की तिथि का ज्ञान न हो। ऐसे अतिथि की सेवा करना, उसे दान देना ठीक ठीक अतिथि धर्म का पालन करना है। दान देते समय यदि अपने परिचितों को ढूंढ ढूंढ कर दान दिया जाए तो वह दान नहीं कहलाएगा। दान वह है, सेवा वह है जहाँ स्वार्थ की सिद्धि न हो। अतः अतिथि का सत्कार श्रेष्ठ जन ही कर सकते हैं, पर वे भी अपेक्षा रखते हैं कि अतिथि के आने के समय की एक सीमा हो। लेकिन भगवान शंकर के यहाँ समय का कोई बंधन नहीं। भगवान शंकर ने घर बनाया शमशान में, इसीलिए कि अगर घर में दीवार रहेगी तो दरवाज़ा भी रहेगा, और यदि वह बंद रहे तो अतिथि आकर लौट सकता है। पर शमशान में न कोई दीवार है न कोई दरवाज़ा, सबके लिए वहाँ का द्वार खुला हुआ है। हम लोग भी भगवान राम के चरित्र से प्रेम करते हैं, पर शिव की तरह नहीं। हम लोग कहते हैं कि भाई इतनी देर पूजा करेंगे, पाठ करेंगे, इतनी देर सत्संग करेंगे, पर शिव जी चौबीसों घंटे भगवान राम के चरित्र के लिए द्वार खोले बैठे हुए हैं। उनके लिए कोई समय नहीं, कोई मर्यादा नहीं। जब भी अतिथि आए वे सत्कार को तत्पर हैं। इसीलिए कहा गया है कि अतिथि पूज्य प्रीतम पुरारी के। शिव जी का कुल भी अनुपम है। दूसरों के कुल के बारे में कहना कठिन है कि वह शुद्ध है अथवा नहीं, पर शिव जी का कुल तो परम पवित्र है। जब उनका विवाह होने लगा तो देवतागण कहने लगे, जय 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 शंकर सुर करही। शंकर जी की जय हो, जय हो, जय हो। हमारे यहाँ विवाह की परंपरा में वर और कन्या दोनों ओर की तीन तीन पीढ़ियों का उच्चारण किया जाता है। जब कन्या पक्ष से तीन पीढ़ियों का उच्चारण हो गया तो वर पक्ष से उच्चारण की बात आई। पूछा गया, शंकर जी के पिता कौन? देवताओं ने कहा, जय शंकर। पर पिता कौन? जय शंकर। पितामह कौन? वे भी जय शंकर। सभी जय शंकर। इनका कुल परम शुद्ध है, क्योंकि वे स्वयं अपने आप में पूर्ण हैं। उनके आदि का प्रश्न ही नहीं है। अतः वही व्यक्ति धन्य है जिसके जीवन में शिव की यह वृत्ति आ जाए, शिव का वरत्व आ जाए, शिव की गृह के प्रति अनासक्ति आ जाए तथा जो शिव के समान कुल की पवित्रता का सच्चा अर्थ समझ ले। वह कुल धन्य है जहाँ सो कुल धन्य उमा सुनु जगत पूज्य सुपुनीत, श्री रघुबीर परायण जेहि नर उपज विनीत।
भगवान के भक्त पैदा होते हैं। श्री भरत के जीवन में शिव भक्ति का ज्वलंत आदर्श मिलता है। शिव हैं साक्षात विश्वास स्वरूप। मानस में कहा गया है, भवानी शंकरौ वंदे श्रद्धा विश्वास रूपिणौ। और यह विश्वास श्री भरत के जीवन का परम आधार है। उन्हें प्रभु पर ऐसा विश्वास है कि यद यद्यपि जन्म कुमातु ते मैं सटु सदा सदोष, आपन जानि न त्याग ही मोहि रघुबीर भरोस। भले मेरा जन्म कुमाता से हुआ है तथा मैं दुष्ट और दोषयुक्त भी हूँ, पर मुझे भगवान राम का भरोसा है कि वे मुझे त्यागेंगे नहीं। साथ ही उनकी उदारता का क्या कहना, इतने बड़े राज्य को पाकर भी उनके मन में तनिक अहंकार नहीं है। संकेत आता है, जब चित्रकूट चलने का निर्णय हो गया तो अयोध्या के लोग दो दलों में बट गए। एक का कहना था कि श्री राम के पास चलेंगे, पर घर बार की रक्षा के लिए पहरेदार रख लिए जाएं, और दूसरे का कथन था, जरहु सो संपत्ति सदन सुखु सुहृद मातु पितु भाई। वह संपत्ति घर बार वे माता पिता जल जाएं जो प्रभु के मिलने में बाधक हैं। सब छोड़ो और चलो प्रभु की ओर। एक दल था रागियों का, दूसरा था त्यागियों का। दोनों राम को पाना चाहते थे, पर एक को चिंता थी कि घर बना रहे और राम मिले, और दूसरे के मन में बात थी कि राम मिलने चाहिए, घर रहे चाहे जाए। श्री भरत से जब पूछा गया पहरेदार रखे जाएं या नहीं, आप क्या कहते हैं, तो भरत जी ने कहा, मैं तो यही समझता हूँ कि पहरेदार रखे जाएं। लोगों को यह सुनकर आश्चर्य हुआ, इन्हें घर के प्रति इतना मोह, ये तो रागियों की भांति हो गए। लेकिन श्री भरत का तात्पर्य क्या था? यदि कोई अपनी वस्तुओं का त्याग कर दे, अपना घर छोड़ दे या जला दे, तो लोग कहेंगे कि बड़े त्यागी हैं, इनके मन में कोई ममता नहीं। लेकिन यदि कोई दूसरे व्यक्ति का घर फूंक कर कहे कि मैं बड़ा त्यागी हूँ, मैंने इनका घर जला दिया, तो वह त्यागी का लक्षण नहीं, अपराधी का लक्षण है। श्री भरत ने कहा, मैं क्या बताऊं, अगर मेरा भी कोई घर होता तो मैं भी उसे फूंक कर चल देता, लेकिन क्या करूं, संपत्ति सब रघुपति कई आही, जो बिनु जतन तजऊ तजिताही, तो परिणाम न मोरी भलाई, पाप शिरोमणि साई दोहाई। अयोध्या की सारी संपत्ति भगवान राम की है, मैं तो उनका सेवक हूँ। सेवक का कार्य स्वामी की संपत्ति का रक्षा करना है। यदि मैं इसकी रक्षा किए बिना ही चला जाऊं तो मेरी भलाई नहीं और इसके जैसा कोई पाप नहीं। जब श्री भरत दान देते हैं तो उसकी भी कोई सीमा नहीं। गोस्वामी जी लिखते हैं, सिंहासन भूषण बसन अन धरनी धन धाम, दिए भरत लही भूमि सुर भे परिपूरन काम। उन्होंने सिंहासन, गहने, अन्न, वस्त्र, धन और मकान इतने दान किए कि ब्राह्मण आदि दान पाकर पूर्ण काम हो गए। श्री भरत हैं तो महान दानी, पर दान का तनिक भी अहंकार नहीं। और शिव के ऐसे परम भक्त हैं कि विप्र जवाई देहि दिन दाना, शिव अभिषेक करई विधि नाना, मांगई हृदय महेश मनाई, कुशल मातु पितु परिजन भाई। प्रतिदिन विभिन्न प्रकार से शिवजी का अभिषेक करते हैं, ब्राह्मणों को भोजन पकाकर दान देते हैं। शिवजी को हृदय में मनाकर उनसे माता पिता, भाई परिजन सभी का कुशल क्षेम मांगते हैं। इस प्रकार श्री भरत वैश्य धर्म के अद्वितीय पालन करता है। फिर श्री भरत से बढ़कर शूद्र धर्म का पालन करने वाला भी संसार में कोई नहीं हुआ। शूद्र धर्म का आदर्श है सेवा। भगवान राम की पादुका को निरंतर सामने रख श्री भरत ने जिस सेवा धर्म का व्रत पालन किया है, वह संसार में विलक्षण है। प्रसंग आता है कि जब भगवान अयोध्या छोड़कर वनवास के लिए निकलते हैं तो अयोध्या के नागरिक भाव विह्वल हो उनके साथ चल पड़ते हैं। भगवान राम उन्हें लौटने के लिए बहुत समझाते हैं, पर वे लौटते नहीं। रात में जब सब सोए रहते हैं, तब प्रभु सुमंत्र जी से कहते हैं, खोज मारी रथ हाँ कहूँ ताता, आन उपाय बनही नहीं बाता। और मंत्री उन्हें सीता जी और लक्ष्मण सहित ले जाते हैं। प्रातःकाल पुरवासी जब जागते हैं तो प्रभु को न न पाकर व्याकुल हो इधर उधर खोजते हैं, पर उन्हें रथ का पता नहीं चलता और निराश हो अयोध्या वापस लौट आते हैं। और इधर जब श्री भरत इतने दिनों बाद प्रभु से मिलने के लिए गए तो गोस्वामी जी ने लिखा, हर्ष ही निरखी राम पद अंका। भरत जी को प्रभु के चरणों की छाप भूमि पर दिखाई पड़ती है। अयोध्या के नागरिकों को रथ के पहिए का निशान भी नहीं दिखा, जबकि इधर श्री भरत को इतने दिनों बाद भी प्रभु के चरणों की रेखा देख पाते हैं। इसका अभिप्राय क्या है? ये रेखाएँ मानो ईश्वर की बनाई हुई मर्यादाएँ हैं। उन्होंने अपने चरित्र द्वारा इन मर्यादाओं को स्थापित किया है। जो व्यक्ति चलते समय निरंतर यह ध्यान रखता है कि भगवान राम के चरणों की कोई रेखा मेरे द्वारा न मिट जाए, उनके द्वारा बनाई गई मर्यादा नष्ट न हो जाए, वही सच्चे अर्थों में संसार पथ पर ठीक ठीक चल रहा है। श्री भरत निरंतर सजग हैं। वे भगवान राम की चरण रेखा को खोज लेते हैं। यही नहीं, उन्हें भगवान राम की पादुका में प्रभु के दर्शन होते हैं। गोस्वामी जी लिखते हैं, भरत मुदित अवलंब लहेते, अस सुख जस सिय राम रहेते।
श्री भरत को ऐसा लगा कि पादुका के रूप में श्री सीता जी और भगवान राम ही उनके साथ लौट रहे हैं। मानो प्रभु ने कहा, भरत, एक रूप में मैं वन में रहूँगा, दूसरे रूप में तुम्हारे साथ रहूँगा। पादुका के रूप में तुम्हारे साथ रहूँगा और इस रूप में वन में रहूँगा। यदि श्री भरत प्रभु से पूछ दें कि यह क्रम बदल दें तो कैसा रहे? पादुका के रूप में आप वन में रह जाएं और भरत की इच्छा पूर्ण करने अयोध्या लौट आएं, तो प्रभु कहेंगे, भरत, मैं वन में इसी रूप में रहूं तो ही अच्छा है। देवता तथा अन्य लोग मुझे इस रूप में भी पहचान पाएं तो बड़ी अच्छी बात है। जड़ पादुका के रूप में तुम्हारे साथ लौटने में कोई डर नहीं है। चेतन में चेतन का दर्शन करने वाले ही बहुत कम मिलते हैं, फिर जड़ में चेतन को मुझको पहचान ले सकें ऐसे लोग कहाँ मिलेंगे। यह क्षमता तो तुम में है। होत न भूतल भाव भरत को, अचर सचर चर अचर करत को। तुम ही पादुका के रूप में मुझे पहचानोगे। और श्री भरत ने पादुका को भगवान का एक चिन्ह मात्र नहीं माना, उनके लिए तो वह श्री सीता जी और भगवान राम का स्वरूप था। उनके प्रति उनकी सेवा भावना भी कैसी थी। नित पूजत प्रभु पांवरी, प्रीति न हृदय समाति, मागी मागी आयसु करत राजकाज बहु भांति। श्री भरत प्रेम से परिप्लावित हैं, मस्तिष्क में दिव्य विवेक है और शरीर निरंतर सेवा कार्य में लगा हुआ है। इस प्रकार श्री भरत के चरित्र में ब्राह्मण धर्म, ब्राह्मण धर्म, क्षत्रिय धर्म, वैश्य धर्म और शूद्र धर्म संपूर्ण रूप में विद्यमान है। यही नहीं, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ तथा संन्यास समस्त आश्रमों के धर्म भी उनके चरित्र में परिपूर्णता प्राप्त करते हैं। गोस्वामी जी लिखते हैं, सिय राम प्रेम पीयूष पूरन, होत जनमून भरत को, मुनि मन अगम जम नियम सम, दम विषम व्रत आचरत को। दुख दाह दारिद्र दम्भ दूषण, सुजस मिस अपहरत को, कलिकाल तुलसी से सठन, हठि राम सन्मुख करत को। यदि श्री भरत का जन्म न हुआ होता तो पूर्ण प्रेम को लोग कैसे देख पाते? तपस्या का सच्चा आदर्श लोगों को कैसे ज्ञात होता तथा लोगों के जीवन की दरिद्रता और दुख को कौन दूर करता? गोस्वामी जी कहते हैं कि उनके बिना मुझ जैसे दुष्ट व्यक्ति को भगवान के सामने कौन ले जाता। उनकी यह मान्यता है कि यदि श्री भरत न हुए होते तो भगवान के प्रति पूर्ण समर्पण का दृष्टांत तो और कौन प्रस्तुत करता, धर्म के सच्चे स्वरूप को कौन उद्घाटित करता तथा ऐसे भयानक कलिकाल में ईश्वर को, जीव को ईश्वराभिमुख कौन बनाता। श्री भरत का चरित्र अनंत है। बहुत वर्षों से कह रहा हूँ और बहुत बहुत दिनों तक कहता रहा हूँ, फिर भी भरत चरित्र के अनेक पक्ष अछूते रह जाते हैं। हर बार उसमें एक नई दृष्टि प्राप्त होती है। अतः संक्षेप में यह यद्यपि कहना कठिन था, तथापि भगवान की कृपा से यह कार्य संपन्न हुआ। जा सुनाम भव भेषज हरन घोर त्रयसूल, सो कृपाल मोहितो पर सदा रहो अनुकूल। बोलिए सियावर रामचंद्र की जय।